पंजाबी सिंगर नौराज हंस एक नीची कारकर में प्रिफॉर्मंस दने के लिए अज जैपूर पहुचे। इस ताराण मीडिया के सामने उन्होंगे अपने काने को भी प्रमोट किया। हम आपको बता देए कि नौराज जाने माने सिंगर हंस राज हंस के बेटे हैं। नौ आप राज पहले तो जैपुर में आपका बड़ा स्वागत है कैसा लगा जैपुर आपके और क्या खास होने वाला इस बार जैपुर में कि सबसे पहले राम राम जी बहूत अच्छा लग रहा है मुझे यहां पे बड़ा मजा रहा है खाने शाने चल रहे हैं कल रात सी और अभी शाम का इवेंट बहुत मजा रहा है अच्छा आपके फादर जाने माने सिंगर है हांस राज हांस जी तब दुनिया उनको जानती है कितना इंस्पिरेशन आपको उनसे मिला आप सिंगिंग में आए कि जितना मैंने आपके बारे में पढ़ा है और जाना है आप एक क्रिकेटर बनना चाहते थे जी एक सबसे पहले मुझे लगता है हर बच्चे पर एक फादर का इंफलेंस बहुत होता है हर बच्चे का सूपर हीरो उसका फादर होता है मेरे केस में इससे भी ज्यादा था मैंने उनको जब जब उनके प्रफेशन में नहीं था तो मैं उनको एस डैड एस सूपर हीरो ल बहुत बड़ी बात है, तो मेरी नजर में उनकी जो एक रिस्पेक्ट थी, इज़त थी, एक फादर से उपर जो उस्ताद का एक रुद्बा हता है, वो मेरे नजर में उनका है, मतलब, उनसे बड़ी इंस्पिरेशन मेरी लाइफ में है यह यह नहीं कोई. क्योंकि आपने बात करी उस्ताद की, तो क्या आपके फादर आपके उस्ताद है या आपने सिंगिं किसी और से भी सीखी है? मेरे फादर ही मेरे उस्ताद है, हलांके मैं बहुत लोगों को सुनता हूँ, उन्हों नहीं बोला है कि इन लोगों को सुनना है, क्योंकि वो चाहते थे कि ये मेरी तरह नहीं बने, सिर्फ एक आर्टिस्ट की तरह नहीं, इसलिए उन्होंने मुझे बहुत सारे लैसन्स खुद बैट के भी दिये हैं, लोगों की कैसेट सुनाई हैं, सीडी सुनाई हैं, तो ही मेड मी एंफाइटर बेसिकली कि हर जगा पे जाके रेडी रहना है हर चीज को गाने के लिए. चलिए आपके गाने काफी फेमस हो चुके हैं, अभी यूट्यूब में भी काफी मिलिन्स लाइक आए हैं, दे दे प्यार दे हिंदी फिल्म जो है, उसमें भी आपका गाना आ रहा है, एक गाना अगर आप हमारे दर्शुक के लिए थोड़ा सा गा दे प्लीज. जैसे कि आपने देखा कि ये थे नवराज हन्स, इसनों ने अपने हमारे साथ शेर किये अपने कुछ एक्स्पिरियेंसेज, यहाँ पे जैपुर में एक इवेंट के लिए हैं, और जैपुर को काफी इंजॉई कर रहे हैं, क्यामरे पसंद इकबाल के साथ मैं काविता चौ